तो जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है Sourav Mishra, Sourav Mishra inform YouTube channel सभी का स्वागत है। तो फाइनली CRPF Tradesman का एग्जाम खत्म हो चुका है। CRPF Tradesman के एग्जाम में कितने बच्चों ने अब की बार एग्जाम दिया, CRPF Tradesman में कंपटीशन लेवल क्या रहने वाला है, कितने बच्चों को बुलाया जाएगा फिजिकल और ट्रेड टेस्ट के लिए, कितने बच्चों को बुलाया जाएगा मेडिकल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, उसकी ए टू जेड सारी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो फिक्र क्या है बात, जब Sourav Mishra inform YouTube channel आपके साथ आपका भाई है ना, टेंशन नहीं, कोई भी जरूरत नहीं है। CRPF Tradesman में अप्रॉक्स 20 लाख बच्चों ने अब की बार एग्जाम दिया है। 20 लाख बच्चे भैया एग्जाम दिए थे और 1.5 लाख बच्चों का फॉर्म वॉर्म रिजेक्ट कर दिया गया, बहुत बच्चों का एडमिट कार्ड ही नहीं आया। तो अप्रॉक्स 20 लाख बच्चों ने भैया एग्जाम दिया, मतलब कंपटीशन लेवल डेफिनेटली थोड़ा सा हाई तो आपको देखने को मिलेगा। अब की बार दोस्तों कितने बच्चों को बुलाया जाएगा फिजिकल और ट्रेड टेस्ट के लिए, सबसे बड़ा प्रॉब्लम तो ये है, बहुत ज्यादा बच्चों को माइंड में ये है कि 74,000 बच्चों को बुलाया जाएगा, बट ऐसा नहीं है दोस्तों, 74,000 बच्चों को नहीं बुलाया जाएगा। अब इसका कारण क्या है, तो इसका बहुत बड़ा कारण यह है कि कुछ दिन पहले एक नोटिस आया, इसमें यह बताया गया था कि जो आपके 9,000 प्लस वैकेंसी आई हुई है उसमें 790 वैकेंसी को खत्म कर दिया गया है CRPF की तरफ से। अभी दोस्तों अप्रॉक्स जो वैकेंसी बची हुई है 8570 वैकेंसी बची हुई है। 8570 वैकेंसी का अगर हम लोग दोस्तों कितना करते हैं, 8 गुना करते हैं तो कितना होता है, तो 68,000 कुछ होता है। मतलब दोस्तों फिजिकल में 68,000 बच्चों को ही बुलाया जाएगा। मतलब आप समझ सकते हो 20 लाख बच्चों ने एग्जाम दिया है, 20 लाख बच्चों में से मात्र 68,000 बच्चे ही फिजिकल में जाएंगे। तो कंपटीशन लेवल डेफिनेटली आपका हाई होगा। और बहुत ज्यादा बच्चे मुझे पूछ रहे थे क्या भैया हमने 40 नंबर रखा है, 30 नंबर रखा है, हमारा सिलेक्शन हो जाएगा। तो डेफिनेटली भैया 40 या 30 नंबर में तो नहीं होने वाला, मिनिमम आपका 50 नंबर तो होना ही चाहिए। अगर आप जनरल कैटेगरी से हो तो 55 अप्रॉक्स आपका होना चाहिए फिजिकल के लिए। अब बात करते हैं इसके फिजिकल में अगर इतने बच्चों को बुलाया जा रहा है तो मेडिकल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कितने बच्चों को बुलाया जाएगा। तो सबसे बड़ी बात यह है कि 2 से 3 गुना बच्चों को बुलाया जाएगा। अगर 2 गुना बच्चों को बुलाया गया तो चाहे 68,000 में से 40,000 बच्चों ने ही क्यों ना क्लियर किया हो आपका फिजिकल और भैया ट्रेड टेस्ट, लेकिन अप्रोक्स अगर 2 से 3 गुना बच्चों को बुलाया गया, 2 गुना बच्चों को बुलाया गया तो 18,000 अप्रोक्स बच्चे जाएंगे आपके मेडिकल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। अगर 3 गुना बच्चों को बुलाया गया तो अप्रोक्स दोस्तों आपके 28,000 बच्चे कुछ जाएंगे। तो भैया कितने बच्चों को बुलाया जाएगा वो CRPF के ऊपर है, बट अप्रोक्स मेरे ख्याल से 2 से 3 गुना बच्चों को ही बुलाया जाएगा। किस चीज के लिए, आपकी मेडिकल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। तो अब मैं बता दूं जितने बच्चे 68,000 जो बच्चे जाने वाले हैं उनका कितना नंबर होगा तो कंफर्म सिलेक्शन हो जाएगा। अब देखिए बहुत ज्यादा बच्चों को टेंशन था इस चीज के ऊपर कि पोस्ट प्रिफरेंस का जब चेंज का ऑप्शन मिलेगा तो अगर हम 3 पोस्ट पोस्ट प्रिफरेंस देते हैं तो हमें किसका ट्रेड टेस्ट देना पड़ेगा। तो जिस कटअप में भैया आपका सिलेक्शन होकर आप जा रहे हो कहाँ, फिजिकल देने के लिए, अगर आप बिगुलर में सिलेक्ट होकर जा रहे हो फिजिकल देने के लिए तो आपको पूरा दोस्तों मैं बता दूं फिजिकल देने के बाद आपको बिगुलर का ही ट्रेड टेस्ट देना पड़ेगा। तो जिस पोस्ट आप सिलेक्ट होकर जाओगे वही दोगे। पोस्ट प्रिफरेंस का ऑप्शन इसलिए भी दिया जा रहा है ना कि बहुत सारे बच्चों ने भैया खुद कोर्ट में केस किया था इसके ऊपर सडनली, आपको शायद पता हो चाहे ना हो, एज रिलैक्सेशन के बाद कोर्ट में केस हुआ था पोस्ट प्रेफरेंस के ऊपर भी। तो इसीलिए भैया कोर्ट का फैसला आया और दोस्तों पोस्ट प्रेफरेंस के लिए बोला गया है कि आप 3 पोस्ट में पोस्ट प्रेफरेंस चेंज कर पाओगे ऑल कैंडिडेट के लिए। तो वो कोर्ट केस के बाद आया था भाई, ऐसे नहीं आया था। और अप्रोक्स में बताऊं वैकेंसी को कम कर दिया गया। सबसे बड़ा बात तो यह है ना, जो आपकी वैकेंसी पहले के मुकाबले 9000 प्लस वैकेंसी थी उसको कम करके 8570 वैकेंसी कर दिया गया।
ये कंपटीशन बढ़ाने का सबसे बड़ा टेंशन है। और बहुत ज़्यादा बच्चे पूछ रहे थे कि उसके नोटिफिकेशन में लिखा हो कि हम जनरल कैटेगरी कैटेगरी से बिलोंग करेंगे तो भैया हम अगर पैंतीस नंबर लाएंगे तो हम पास हो जाएंगे, अगर दोस्तों हम ईडब्ल्यूएस या दोस्तों ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो हम पच्चीस नंबर लाएंगे तो पास हो जाएंगे, एस सी है तो तैंतीस नंबर पास हो जाएंगे। तो देखिए वो सिर्फ पासिंग नंबर है, मेरिट नहीं बनाएगा वो, तो उससे खुश नहीं होने का कि हमारा मेरिट बन जाएगा। अरे बेवकूफ हो, वो सिर्फ पास होने वाला नंबर है, वो आपका मेरिट नहीं बनाएगा। मेरिट अप्रोक्स दोस्तों आपके कट ऑफ के ऊपर डिपेंड करेगा। देखिए कट ऑफ सारे स्टेट का अलग अलग उठता है, बट मैं बता दूं किसी स्टेट का भी मेरिट ना, मैं बता दूं पचास से कम तो नहीं है जाएगा, मिनिमम पचास तो आपका नंबर रखना पड़ेगा। और पचास क्वेश्चन इजी आ रहा है, पचास क्वेश्चन हार्ड रहता है। अप्रोक्स जो पढ़ने वाला कैंडिडेट होगा ना, वो मेरे ख्याल से साठ नंबर तो आराम से रख देगा। तो साठ नंबर का आपका होगा तो आराम से आपका सिलेक्शन हो जाएगा CRPF Tradesman में अब की बार। लेकिन भैया यही चीज है ना, कंपटीशन लेवल थोड़ा सा आपको ज्यादा मिलेगा। अब देखिए अगर आप साठ या पैंसठ नंबर तक ले आते हो, साठ नंबर भी ले आते हो मिनिमम, अब देखिए पचास नंबर भी लाओगे तो ऐसा नहीं कि आप रेस से बाहर हो, आप दोस्तों रेस में हो अभी भी, ऐसा बात नहीं कि रेस से बाहर हो, लेकिन हाँ फाइनल मेरिट बनेगा कि नहीं मिलेगा वो डाउट है, क्योंकि सारे स्टेट में वैकेंसी को डिवाइड किया गया। अगर आठ हज़ार पाँच सौ सत्तर वैकेंसी की बात करें तो इस सारे स्टेट में डिवाइड किया, किसी स्टेट में सौ वैकेंसी दी गई है, उस स्टेट का दोस्तों किसी स्टेट को पचास वैकेंसी दी गई, किसी स्टेट को तीस वैकेंसी दी गई है, हमारे स्टेट में वाटर कैरियर की दस वैकेंसी दी गई है। तो हर स्टेट में अलग अलग, हर वैकेंसी को दोस्तों बच्चे पूरा अड़ा के बैठे हुए हैं। हमारे स्टेट में बहुत ज्यादा कॉम्पिटिशन होगा, आपके स्टेट में बहुत ज्यादा कॉम्पिटिशन होगा। तो कट ऑफ दोस्तों मेरे ख्याल से मिनिमम आपके साठ तो जाएंगे, जिसका साठ नंबर होगा अपने आप को सेफ महसूस कर सकता है। पचास नंबर वाले को भी टेंशन की कोई जरूरत नहीं है, आप आराम से फिजिकल की तैयारी करो, ट्रेड की तैयारी करो, और बहुत जल्द आपके भैया क्या आंसर क्या आने वाले हैं, पोस्ट के चेंज के ऑप्शन आने वाले हैं, सारी जानकारी ऐसे ही मैं आपको देते रहूंगा। तो ये इन्फॉर्मेशन होपफुली आपको अच्छा लगा। कंपटीशन डेफिनेटली आपको हाई देखने को मिलेगा आपकी बार। और भैया क्या है बताऊं, कंपटीशन लेवल उतना भी आपको हाई नहीं है, बट फिर भी आपको हाई देखने को मिलेगा। तो इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा होगा। बहुत ज़्यादा बच्चों को डाउट था कि सेवेंटी फोर थाउजेंड जाएंगे, तो नहीं भाई, अब की बार सिक्सटी एट थाउजेंड ही बच्चे जाने वाले हैं आपके फिजिकल और ट्रेड टेस्ट के लिए। इतने बच्चे ही जाएंगे और इनमें से दो से तीन गुना बच्चों को ही मेडिकल के बुलाया जाएगा, और दो से तीन गुना बच्चों में से मात्र आठ हजार पांच सौ सत्तर बच्चों का ही नौकरी होगा, और सब भैया जय श्री राम करके बाहर कर दिए जाएंगे। फिर भी भैया हमें मेहनत करते रहना है। देखिए वैकेंसी कमी नहीं है, आज भी अगर हम लोग वैकेंसी की बात करें तो यूपी पुलिस में सिक्सटी टू थाउजेंड वैकेंसी आने वाली है, मतलब एसएससी जीडी से भी कई गुना ज्यादा वैकेंसी आ रही है यूपी पुलिस में, उसमें भी all over India candidate apply कर सकते हैं। वैकेंसी की बात करते हैं, एमपी पुलिस में वैकेंसी आई हुई है, वैकेंसी की बात करें तो बिहार पुलिस में वैकेंसी आई हुई है। तो भैया ये क्या है, ये सब वैकेंसी है, बहुत ज्यादा वैकेंसी, इसमें भी आप अप्लाई करके नौकरी ले सकते हो। दिल्ली पुलिस के सितंबर में फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो जाएंगे, उसकी वैकेंसी आने वाली है, उसकी वैकेंसी सात हजार प्लस पोस्टों पे आने वाली। तो भैया वैकेंसी की कमी नहीं है, कमी है तो बस हमारे पढ़ाई की कमी है, तो हमारे लगन की कमी है, तो हमारे मेहनत और जुनून में। बस नौकरी अगर जिसको लेना होता है किसी पोस्ट में भी कहीं से भी ले लेता है। भाई मेरा हरियाणा का दोस्त यूपी से जाकर नौकरी ले लिया था अगला बार। तो जोश की कमी नहीं होनी चाहिए, बस मेहनत करते रहो। और एसएसजीडी का भी बहुत बच्चों का मेडिकल है, बेस्ट ऑफ लक सभी को। और CRPF Tradesman वाला थोड़ा सा इंतजार कर लो, आपका आंसर की आने वाला है।
आपका भी नौकरी होगा आपकी बार CRPF Tradesman में। जय हिंद, जय भारत, लव you. अगर इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा हो तो चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर, जरूर कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं आपको दूसरी वीडियो में। और अगर दोस्तों नया आए हो तो मेरे टेलीग्राम चैनल में मुझे फॉलो भी कर लेना, वहां पे सारे गवर्नमेंट के ऐसे ऑफिशियल अपडेट बहुत जल्द देते रहता हूँ। तो जय हिंद, जय भारत, लव you मेरे सारे भाइयों को।